जारी है। संगम नगरी प्रयागराज में भी बाढ़ की चपेट में आई गंगा यमुना का जलस्तर खतरे के निशान के पास। तो नदियों के किनारे बसे मोहल्ले पानी में डूब गए हैं। दूसरी जगह शरण लेने को मजबूर है लोग। बता दें कि लखीमपुर खीरी के कई इलाकों में बाढ़ के हालात बने हुए हैं। कमिश्नर रोशन जैकब ने निरीक्षण किया है और बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का उन्होंने निरीक्षण किया। तो बता दें आपको कि लगातार हो रही बारिश की वजह से नदियों का जो जलस्तर है वो बढ़ रहा है। ऐसे में बारिश और बाढ़ का कहर जारी है। यूपी के कई इलाकों में संगम नगरी प्रयागराज भी बाढ़ की चपेट में आ गई है। गंगा यमुना का जलस्तर खतरे के निशान के पास है। नदियों के किनारे बसे मोहल्ले पानी में डूबे हुए हैं। दूसरी जगह शरण लेने को मजबूर है लोग। लखीमपुर खीरी के कई इलाकों में बाढ़ के हालात हैं। कमिश्नर रोशन जैकब ने निरीक्षण किया है बाढ़ प्रभावित इलाकों का और इसके साथ ही तमाम तरह के दिशा निर्देश भी अधिकारियों को दे दिए गए हैं कि जो लोग परेशान हैं बाढ़ की वजह से उनकी मदद जल्द से जल्द की जाए। वहीं प्रयागराज में उफान पर है गंगा नदी। बता दें कि गंगा नदी के उफान में फंसे मछुआरों का रेस्क्यू किया गया है और एन डी आर एफ की टीम ने बारह मछुआरों की जान बचाई है। नदी के तेज उफान पर फंस गए थे मछुआरे। गंगा नदी में तीन नाव से मछली पकड़ने गए थे मछुआरे। इसी दौरान तूफान आया और मछुआरे फंस गए। तो एन डी आर एफ की टीम ने बारह मछुआरों की जान बचा ली है। नदी के तेज उफान पर फंस गए थे ये मछुआरे और गंगा नदी में तीन नाव से मछली पकड़ने के लिए गए थे। ऐसे में जैसे ही बचाव दल को इसकी सूचना मिली तुरंत मौके पर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हुआ। एन डी आर एफ की टीम पहुंची और बारह मछुआरों की जान बचाई गई। तो नदी के तेज उफान पर फंसे हुए थे ये मछुआरे। गंगा नदी में तीन नाव से मछली पकड़ने के लिए गए थे, लेकिन जैसे ही तूफान आया और गंगा नदी का जलस्तर बढ़ा तो ऐसे में जो मछुआरे हैं वो गंगा नदी में ही फंस गए। देश के एक बड़े हिस्से में आसमानी आफत बरस रही है। पहाड़ हो या मैदान, भारी बारिश और बाढ़ ने लोगों की जिंदगी मुहाल कर दी है। यूपी में बाढ़ और बारिश के बाद नदियों का रौद्र रूप जारी है। आइए आपको दिखाते हैं छह तस्वीरें जहां बाढ़ के बाद इलाके जलमग्न हैं, जिससे लोगों की मुश्किलें बढ़ गई हैं। पहली तस्वीर गोंडा से है, जहां करीब तीस गांव बाढ़ से प्रभावित हैं। बलिया की बात करें तो यहां करीब एक लाख की आबादी बाढ़ की चपेट में है। behraich में बाढ़ के चलते सड़कें और फसलें जलमग्न है, तो सोनभद्र में एक बार फिर बाढ़ की विनाश लीला देखने को मिल रही है। लखीमपुर की बात करें तो यहां बाढ़ के चलते लोग सुरक्षित स्थानों पर पलायन कर रहे हैं, तो वहीं फिरोजाबाद में थोड़ी देर की बारिश के बाद शहर पानी पानी हो गया।
तो संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं, अक्षय कुमार जुड़े हुए बहराइच से, आदित्य कुमार हमारे साथ में जुड़े हुए हैं बलिया से, ओमवीर सिंह हमारे साथ में बदायूं से जुड़े हुए हैं, तरुण भड़ाना हमारे साथ में ग्रेटर नोएडा से जुड़े हुए हैं। सबसे पहले रुख करेंगे बहराइच का। अक्षय, आ, क्या हालात हैं बहराइच में? एक तो भेड़िए का आतंक और दूसरी तरफ बारिश और बाढ़।
देखिए, बिल्कुल बहराइच की चार तहसीलें हमेशा से बाढ़ प्रभावित रही। यहाँ के लाखों लोग बाढ़ से हमेशा प्रभावित होते रहे हैं। हर साल बाढ़ यहाँ पर तबाही मचाती है। इस बार भी जब ये घाघरा, शारदा और सरयू नदी का बैराज खुला है, जब ये पहाड़ी नदियों का पानी जब नेपाल से बहराइच की तरफ छोड़ा गया है, तब से यहाँ पर हालात बिल्कुल सामान्य नहीं है। यहाँ के जो महसी है, नानपारा है, मोतीपुर है, इन तहसीलों में लगातार इनके जो गांव है वहां पर पानी भरा हुआ है और लगातार प्रशासन भी इनकी व्यवस्थाओं में लगा हुआ है। बाढ़ चौकियों के निरीक्षण के लिए स्वयं डी एम मुस्तैद हैं। लगातार वो लोगों को निर्देश दे रही हैं, अधिकारियों को निर्देश दे रही हैं कि जो बाढ़ चौकी हैं इन पे पूरी तरीके से व्यवस्थाएं चाक चौबंद रखी जाए, किसी भी बाढ़ पीड़ित को कोई दिक्कत ना आने पाए, इनको तुरंत राहत उपलब्ध कराई जाए। जी।
आ, बिल्कुल, चलिए आदित्य, अब आपका रुख करेंगे। बलिया में क्या तस्वीर देखने को मिल रही है और प्रशासन की तरफ से क्या मदद की जा रही है?
बिंदु के लगभग पौने दो मीटर ऊपर देखा जा रहा है। वही जो घाघरा है वो भी।
खतरा बिंदु से लगभग पौने दो मीटर ऊपर देखा जा रहा है। वही जो घाघरा है वो भी खतरा बिंदु को पार कर चुका है। फिलहाल जो बलिया में गंगा से प्रभावित क्षेत्र है, सत्रह से अठारह गांव है जो गंगा में आई बाढ़ से प्रभावित हो चुके हैं। फिलहाल यहाँ एक लाख की आबादी बाढ़ की जद में है। गंगा में आई बाढ़ के कारण यहाँ लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। यहाँ पे तमाम ऐसे गाँव गाँव है बहरिया तहसील के जहाँ से लोग छोड़कर पलायन करने लगे, धीरे धीरे लोग घरों को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर जाने लगे। वहीं जिला प्रशासन की अगर बात करें तो जिला प्रशासन ने बाढ़ को लेकर अलर्ट भी जारी किया है, जहाँ स्पष्ट तौर पर उनसे कहा गया कि बच्चों और मवेशियों को जो पानी है उससे दूर रखा जाए। जो लोग बाढ़ की विभीषिका में फंसे हुए हैं उन लोगों को उचित दूरी पर, उचित स्थानों पर जाने के निर्देश दे दिए गए। फिलहाल मैं बलिया के निहोरा नगर कॉलोनी में मौजूद है। पीछे दिखाना चाहूंगा आपको कि ये जो पीछे के पूरे मकान है वो बाढ़ की जद में आ चुके हैं। ज्यादातर मकान ऐसे हैं जो डूब चुके हैं। और एक बार ये तो अभी शहर का निचला इलाका है, हालांकि ये शहर का निचला इलाका है। अभी हम गाँव की तरफ कछार क्षेत्र में दियारांचल में जाए जा रहे हैं, शहर का निचला इलाका है और यहाँ इस प्रकार से बाढ़ की विभीषिका देखने को मिल रही है कि यहाँ पे जो घर थे, यहाँ पे ढाई तीन सौ घर ऐसे हैं जो बाढ़ की चपेट में आ चुके हैं। आधे से अधिक घर डूब चुके हैं, घरों में जो बाढ़ का पानी है वो घुस चुका है। और यहाँ जिला प्रशासन जो है लगातार नाव की मदद से लोगों को यहाँ एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में और राहत बचाव कार्य करने में जुड़ा हुआ है। ऐसे में जो बाढ़ शरणालय है, जो बाढ़ चौकियां है, जो मेडिकल कैंप्स है, उनको पूरी तरह से अलर्ट कर दिया गया है कि अगर किसी भी प्रकार की किसी को कोई भी तरह की दिक्कत हो तो तत्काल जो सहायता टीम है वहां पहुंचकर लोगों की सहायता कर सके। और जो बलिया है फिलहाल गंगा नदी ने तबाही बचा तबाही मचाती हुई दिखाई दे रही है। जी।
ठीक है ओमवीर, बदायूं में क्या हालात देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि हर तरफ बारिश और इसके साथ ही बाढ़ जिसने लोगों का जीना मुहाल किया हुआ है, किसानों की फसलें बर्बाद हो रखी हैं, लोग पलायन करने को मजबूर हैं। बदायूं में क्या तस्वीर?
जो है वो गंगा और रामगंगा से घिरा क्षेत्र है। गंगा की बात करें तो गंगा।
उफान पर है, जिसके दर्जनों गांव जो है वो बाढ़ की चपेट में है और दर्जनों गांव में पानी भर गया है। वहीं रामगंगा भी काफी उफान पर है। रामगंगा के और गंगा के कहर से हजारों बीघा जो फसलें हैं वो किसानों की बिल्कुल तबाह हो चुकी हैं। और इसके साथ ही किसानों के लिए सबसे बड़ी समस्या ये खड़ी हो गई है कि जो उनके पशु हैं तो वो भी कहीं ना कहीं बाढ़ की वजह से सुरक्षित स्थानों पर वो ले जा रहे हैं, लेकिन कुछ पशु सुरक्षित भी नहीं है। हालांकि जो आला अधिकारी है उनके द्वारा लगातार दौरा किया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ बात करें तो दाता जो बदायूं की दातागंज तहसील है, इसमें चार रामगंगा पर पुल बनाए गए थे। तीन पुल जो है वो शाहजहांपुर लखनऊ के लिए जोड़ते हैं, लेकिन दूसरा एक पुल है जो बरेली जनपद और पीलीभीत के लिए जोड़ता है। जब भी बारिश और बाढ़ आती है तो ये चारों पुलों से काम होना खत्म हो जाता है, यानी कि आवागमन बिल्कुल बंद हो जाता है। जी।
हम्म तरुण, ग्रेटर नोएडा में बारिश की वजह से किस तरह की दिक्कतें?
जी बिल्कुल, लगातार नोएडा ग्रेटर नोएडा में जिस तरह जल भराव की परेशानी सामने देखी जा रही है, लगातार पिछले कई दिनों बरसात हो रही है तो कहीं ना कहीं लोगों का जीना मुश्किल हो गया है। ग्रेटर नोएडा का वी I P गांव जो जेवर एयरपोर्ट के पास है रनहेरा गांव, वहां भी जो स्थिति बद से बदतर हो गई थी, जहां सबसे पहले हमने कुछ तस्वीरें दिखाई थी जहां जिलाधिकारी ने मुआयना किया था। लगातार जो नाले और नहरों की सफाई न होने की वजह से ऊपर हुआ था और बरसात का पूरे गाँव पर पानी भर गया था। हालांकि नोएडा ग्रेटर नोएडा में पानी की निकासी की व्यवस्था वो पूरी तरह से फेल है और ट्रैफिक विभाग सड़कों पर पानी में घुसकर वो ट्रैफिक को सुचारू कराने में लगा हुआ है। लगातार नोएडा ग्रेटर नोएडा की बात करें, लगातार जिस तरह झमाझम बरसात हो रही है तो लोगों को कहीं ना कहीं परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। और वहीं किसानों की बात करें तो किसानों की जो धान की फसल है वो पूरी तरह बर्बाद हो चुकी है, क्योंकि धान की फसल इस समय बाल आ चुकी है, पकी पकी हुई है, क्योंकि और तेज हवा के साथ वो धान की फसल पूरी जमीन पर लेट जाती है और जिससे वो कहीं ना कहीं धान की फसल बर्बाद होती नजर आती है। इसको लेकर जिलाधिकारी ने कई टीमों का गठन किया है। किसानों के जो फसल नुकसानी है उसको लेकर मुआवजे को लेकर रिपोर्ट बनाने के आदेश दिए हैं। वहीं जहां जल भरे हैं हुए हैं, जहां सड़कों पर गहरे बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं, क्योंकि लगातार बरसात से सड़कों पर दादरी सूरजपुर मार्ग पर गहरे बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं, लेकिन जिस पर अभी तक प्राधिकरण ने संज्ञान नहीं लिया है। जिलाधिकारी ने सख्त आदेश दिए हैं क्योंकि लगातार हादसे हो रहे हैं। जब पानी सड़कों पर भरता है तो जो वाहन चालक होते हैं उन्हें गड्ढे नजर नहीं आते, जिससे कहीं ना कहीं बड़ा हादसा भी होता है, लोग जो चोटिले भी हो जाते हैं। इसको लेकर जिस तरह लगातार।
चलिए ठीक है, आप सभी का बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। जौनपुर से बड़ी खबर, जहां पर जुलूस में देश विरोधी नारे लगाने का मामला, जिसमें पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर।